दोस्तों आप सभी का स्वागत है current affairs funda के यूट्यूब चैनल पर। हम लोग यहाँ पर July मंथ में ऐसे फेमस पर्सनालिटीज जिनका निधन हुआ Obituary सेक्शन यहाँ पर कवर करने वाले हैं। अगर आपने July के Current Affairs कहीं से भी पढ़े होंगे, लेकिन आपको यहाँ पर रिवीजन फॉर्मेट बहुत अच्छा मिल जाएगा और एक ही वीडियो में जो आपके फेमस ऐसे पर्सन थे जिनका भी हाल ही में निधन हुआ, तो उनके बारे में हम पूरी नॉलेज यहाँ पर देने वाले हैं। मेरा नाम विकास शर्मा है और ये July 2023 के इंपॉर्टेंट ऑबिचुरीज का एक सेक्शन है यहाँ पर, ठीक है। एक चीज़ और यहाँ पर कहूँगा कि जो Current Affairs है वो आपको हमारे प्लेटफॉर्म पर Daily, Weekly, मंथली ये सब मिल जाएगा। तो आप हमारा जो प्ले स्टोर है उस पर आप जाओगे, Current Affairs Funda सर्च करोगे, आपको हमारा ऐप मिल जाएगा, ठीक है। अब जैसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर हमने मेंशन कर रखा है, वीर देवेंद्र सिंह जिनका हाल ही में निधन हो गया, पंजाब विधानसभा में किस पद पर थे? तो Bir Devinder Singh ji who recently passed away held which position in the Punjab Vidhan Sabha? तो ये डिप्टी स्पीकर की पोजीशन पर थे, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर नोट करना चाहिए। देखो, former Punjab deputy speaker Bir Devinder Singh dies in Chandigarh. ऐसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन इसलिए बनते हैं कि पहले तो पर्सन का नेम, जिस पर्सन की डेथ हुई है, ठीक है, वो बाई प्रोफेशन कौन सी पोजीशन पर है। तो मैं यहाँ पर यही कहना चाह रहा हूँ कि उसकी पोजीशन मतलब उसका प्रोफेशन क्या है। हो सकता है वो कोई एक पोएट हो, कोई ऑथर हो, ठीक है, एक पॉलिटिशियन हो, कोई भी पर्सन हो सकता है। ये दो चीज़ें प्लस यहाँ पर अगर उसको कोई अवार्ड मिला हुआ है या फिर कोई ऐसी चीज़ है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उन तीनों से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है। अब एक चीज़ हमने यहाँ पर एक्सप्लेनेशन फॉर्मेट में और भी मेंशन कर रखी है, जैसे ये जो फॉर्मर डिप्टी स्पीकर हैं पंजाब विधानसभा के, दो बार के ये कांग्रेस के एमएलए हैं वीर देवेंद्र सिंह, तो 73 इयर्स की एज में इनका निधन हुआ, ठीक है। अब ये पूछा सकता है कि कौन सी कॉन्स्टिट्यूंसी से ये आते हैं, तो ये हैं कांग्रेस के एमएलए फ्रॉम खरार कॉन्स्टिट्यूंसी, ठीक है। 2002 से 2007 के बीच में जो बेस्ट लेजिस्लेटर इनको डिक्लेयर किया गया था। तो ये छोटी छोटी जो चीज़ें ना, ये एग्जामिनेशन में कई बार हिट कर जाती हैं। एक क्वेश्चन हमने यहाँ पर Obituary का और आपके लिए रखा है, इनका नाम है एलन एर्किन। तो एलन एर्किन बहुत ही फेमस है और इनकी जो ख्याति है वो कॉमेडी और ड्रामा में बहुत बड़े लेवल पर थी और इनको चार बार जो एकेडमी अवार्ड्स नॉमिनेशंस हैं उसमें इन इनको शामिल किया गया था। और उसके बाद में 2007 में इन्होंने ऑस्कर जीता फॉर लिटिल मिस सनशाइन, ठीक है। और 89 इयर्स की एज में इनका निधन हुआ। तो ये जो बैक एंड इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ ना, आप इसको नोट करते जाएं। इन्हीं सारी चीज़ों की PDF जो है वो आपको Current Affairs Funda के ऐप में मिल जाएगी। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि आप ऐप को एक बार डाउनलोड कर लें और वहाँ पर कंटेंट बहुत ही सिस्टमेटिक फॉर्मेट में दिया गया है। यहाँ पर आप देखिएगा, नंबूथ्री जिनका भी हाल ही में निधन हो गया, तो किस क्षेत्र में योगदान के लिए इनको जाना जाता था? तो which field did Namboothiri who passed away recently, तो इनको किस uh, काम के लिए, योगदान के लिए इनको जाना जाता है? तो ये एक पेंटर और स्कल्पचर है, ठीक है, नंबूथ्री। तो अभी हाल ही में इनका निधन हो गया। अब देखो एक माइंड में क्वेश्चन आएगा कि पेंटर तो आप समझ गए, स्कल्पचर क्या होता है? देखो स्कल्पचर को हम इस तरीके से जस्टिफाई करेंगे कि कोई एक आर्टिस्ट है और उसने एक ऐसी इमेजिनेशन बनाई है, ठीक है, एक ऐसी उसने प्रतिमा बनाई है, एक उसने ऐसी पेंटिंग बनाई है, इमेजिनेशन है कि देखते ही आपको वाह क्या बात है, ठीक है, बहुत खूबसूरत है। मतलब हम ये कह सकते हैं कि एक तरीके से आ, इंसान किस लेवल तक सोच सकता है, सोच सोच कर उस चीज़ को एक्सप्रेस कर सकता है। तो ये एक बहुत बड़ा फॉर्मेट है स्कल्पचर का, ठीक है। तो प्रतिमा काइंड ऑफ आप समझ सकते हैं कि मतलब किसी एक अनोखे तरीके से कोई चीज़ को डिजाइन किया जा रहा है, ठीक है, बिगर देखिए समथिंग कहीं से भी कुछ भी करके, ओके। तो ये यहाँ पर मैंने बताया 97 ईयर्स के एज में इनका निधन हुआ। और ये इंपॉर्टेंट क्यों है? सबसे पहली चीज़ है कि इनको राजा रवि वर्मा अवार्ड, ये भी इनको केरला का मिला, ठीक है, ललित कला एकेडमी और जो केरला स्टेट फिल्म अवार्ड है बेस्ट आर्ट डायरेक्टर का, वो भी इनको दिया गया। तो इस वजह से ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। यहाँ पर देखिएगा, ये है मिलन कुंदेरा जिनका भी हाल ही में निधन हो गया, किस क्षेत्र में योगदान के लिए इनको जाना जाता है? तो मिलन कुंदेरा अभी हाल ही में इनका निधन हुआ जुलाई मंथ में, और लिटरेचर फील्ड में जो है इन्होंने काफ़ी कंट्रीब्यूशन किया है, तो उस वजह से इनको जाना जाएगा, ठीक है। तो आप नोट कर लेना, मिलन कुंदेरा एक ये सेज राइटर है और former dissident dies in the Paris age 94। तो 94 की एज में पेरिस में इनका निधन यहाँ पर हुआ है। अब इसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इस पेज को बिल्कुल भी स्किप मत करना। अब देखो, पहले मैं आपको यहाँ पर एक बात बताना चाहूँगा कि ये जो सेज बॉर्न राइटर हैं, इनका पेरिस में निधन हुआ है और इनकी जो नॉवेल है उसके ये ऑथर थे, इसका नाम है the unbearable lightness of being, ठीक है। 94 की एज में इनका निधन हुआ और कुंद्रा जो है फ्रांस में 1975 में गए, ठीक है, एक्वायरिंग सिटीजनशिप इन 1981। तो ये चीज़ें थोड़ी सी मतलब आपको क्यूरियस हैं तो आप इसको पढ़ सकते हैं। बाकी ये जो अदर ऑबिचुरीज हैं इसको नोट और कर लें, यहाँ पर तीन और हैं। मराठी एक्टर रविंद्र महाजनी, ठीक है, इनका 77 ईयर की एज में निधन हुआ है। आपसे सीधा सीधा क्वेश्चन इस फॉर्मेट में बनेगा, रविंद्र महाजनी जिनका हाल ही में निधन हुआ वो बाई प्रोफेशन कौन थे? आपके पास ऑप्शंस होंगे कि एक पोएट थे, एक एक्टर थे, जर्नलिस्ट थे, पॉलिटिशियन थे। अब अगर आपने इस न्यूज़ को नहीं पढ़ रखा है तो आप इसको कवर नहीं कर पाओगे, लेकिन आपने देखा है कि ये मराठी एक्टर, तो आप बता दोगे कि ये तो एक्टर थे। और कई बार मेंशन भी होता है कि एक्टर तो थे लेकिन ये कौन से सिनेमा को सबसे ज़्यादा रिप्रेजेंट करते थे, पंजाबी को, मराठी को, तमिल, तेलुगु, मतलब कुछ भी आपसे इस तरीके से क्वेश्चन को क्रिएट किया जा सकता है।
इसके बाद में Spanish football player Luis Suarez Miramontes, ठीक है, इनको गोल्डन गैलेसियन के नाम से भी जाना जाता है और 88 साल की आयु में इनका निधन हो गया। तो आपसे पूछा सकता है कि जो एल एस मीरामोंटेस मतलब लुइस सुराज मीरामोंटेस जो है ये कौन थे? तो ये थे एक स्पेनिश फुटबॉलर, स्पेन के एक फुटबॉलर, ठीक है, और इनको किस नाम से जाना जाता था? गोल्डन गैलिसियन नाम से भी उनको जानते थे, ठीक है। निकी मैक्रे पेंसन, ये एक American basketball player and coach रह चुके हैं और अभी इक्यावन साल की आयु में इनका निधन हो गया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको यहाँ पर कवर करवा रहा हूँ। देखिएगा यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, मंगला नार्लीकर जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया, किस क्षेत्र में योगदान के लिए इनको जाना जाता था? तो Mangala Narlikar who passed away recently was known for the contribution in which field? तो मैथमेटिक्स में, ठीक है, एक बहुत ही eminent mathematician doctor Mangala Narlikar, 80 साल की एज में इनका निधन हुआ। तो हमने एक बहुत ही फेमस मैथमेटिशियन को यहाँ पर खोया है। थोड़ी सी अगर आप डिटेल इनके बारे में पढ़ना चाहें कि कौन सी यूनिवर्सिटी कहाँ से ये रिलेटेड थी, तो डॉक्टर मंगला नार्लीकर एक एमिनेंट, एमिनेंट का मतलब होता है गाइस दिग्गज, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा फेमस हो, ठीक है, विख्यात हो, तो बहुत ही विख्यात मैथमेटिशियन है। और वाइफ हैं डॉक्टर जयंत नार्लीकर की, who is the founder and director of the Pune based Inter University Centre for Astronomy and Astrophysics IUCAA। तो देखो यहाँ पर आपको एक नॉलेज ये मिल गई कि जो IUCAA है इसकी फुल फॉर्म क्या है, तो ये है Inter University Centre for Astronomy and Astrophysics, ठीक है, और 80 साल की एज में इनका निधन हुआ है। यहाँ पर नोट कर लीजिएगा इस क्वेश्चन को, किस राज्य के जो पूर्व मुख्यमंत्री ओमान चंडी है इनका अभी हाल ही में निधन हुआ। आइकॉनिक क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा, ठीक है। तो ओमान चंडी ये केरला के पूर्व सीएम, फॉर्मर चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं, ठीक है। थोड़ी सी कुछ डिटेल यहाँ पर हम लोग नोट कर लेते हैं। 79 इयर्स की एज में इनका निधन हुआ और Oommen Chandy Indian National Congress में सर्व किया इन्होंने, 10th chief minister of the Kerala 2004-6 और 11 से 16, ठीक है, ये इनका कार्यकाल रहा है। He represented Puthuppally assembly constituency. तो आपसे पूछा जाएगा ओमान चंडी ये कौन सी कॉन्स्टिट्यूंसी को रिप्रेजेंट करते थे, तो he represented Puthuppally assembly constituency and was the longest serving MLA in the state assembly, ठीक है, तो ये भी है इंपॉर्टेंट यहाँ पर। यहाँ पर क्वेश्चन आपके लिए बनेगा कि सुरेंद्र सिंधा जिनका भी हाल ही में निधन हो गया, ये किस क्षेत्र में जो इनका योगदान है इन्होंने दिया था उसके लिए इनको जाना जाता है। तो म्यूजिशियन की तरह आप इनको ध्यान रखें, म्यूजिक में इन्होंने बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया है। Legendary Punjabi singer Surinder Shinda passes at sixty four, चौसठ साल की आयु में इनका निधन हुआ, ठीक है।
यहाँ पर हमने कुछ और भी ऑबिचुरीज और भी डिटेल दे रखी है, तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो लेजेंडरी पंजाबी सिंगर हैं जिनका भी मैंने नाम आपको बताया, सुरेंद्र सिंधा, चौंसठ साल की एज में इनका निधन हुआ, ठीक है। And Surinder Shinda was regarded as one of the assets of the Punjabi music scene. तो मतलब ये भी काफ़ी एक अपने आप में एक अच्छी ख्याति थी इनकी। और कुछ अदर ऑबिचुरीज में आप ये भी नोट कर लें, BJP MLA from Dhupguri West Bengal in Vishnu Pada Rai, ठीक है, ये इनका नाम है। इकसठ साल की एज में इनका निधन हुआ, तो आप नोट कर लें विष्णु पद राय, ठीक है, ये वेस्ट बंगाल से बीजेपी के एमएलए थे, धूपगुरी से, ठीक है। तो इकसठ साल की एज में इनका निधन हुआ। बाई प्रोफेशन पॉलिटिशियन, इनको आप नोट कर लो, ठीक है, पॉलिटिशियन। यहाँ पर देखो former Australia and New South Wales wicket keeper जिनका नाम है वीरेन टेवर, ठीक है, अभी हाल ही में इनका निधन हुआ तिरासी साल की एज में। तो अगर पूछा जा सकता है कि जो ब्रायन टेवर है ये कौन है, ये पूर्व ऑस्ट्रेलिया और न्यू साउथ वेल्स के विकेट कीपर हैं, ठीक है, जिनका भी हाल ही में निधन हुआ तिरासी साल की एज में। यहाँ पर है अमेरिकन कंप्यूटर सिक्योरिटी कंसल्टेंट और author and convicted hacker Kevin Mitnick. देखो कन्विक्टेड हैकर का मतलब क्या है, कहीं ना कहीं पर इनको पनिशमेंट मिला होगा, क्योंकि ये एक कंप्यूटर सिक्योरिटी के कंसल्टेंट, ऑथर और एक हैकर है जिनका नाम है केविन मिटनिक, और अभी इनका रिसेंट में निधन हो गया 59 की एज में। He is best known for his profile 1995 arrest and 5 years in prison for various computer and communications related crimes. तो मतलब आप समझ सकते हैं काफ़ी हाई प्रोफाइल ये रहे और पाँच साल इन्होंने जेल काटी है, ठीक है, तो ये भी यहाँ पर इम्पोर्टेंट रहेगा। इस क्वेश्चन में देखिएगा परिमल कुमार घोष, इनकी भी अभी हाल ही में निधन हुआ है और एक लेजेंडरी कमांडर हैं बीएसएफ के ये, और 84 इयर्स की एज में इनका निधन हुआ। मिस्टर घोष की बात की जाए, परिमल कुमार घोष की, तो ये फर्स्ट इंडियन मिलिट्री ऑफिसर थे जिनको Bangladesh freedom fighters during the 1970 liberation war में इन्होंने इसमें रिपोर्ट किया था, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर है, ठीक है, तो आप इसको यहाँ पर नोट कर लें। ऐसे ही जितने भी एमसीक्यूज हैं वो सारे आपको एक ही प्लेस पर मिल जाएंगे। तो आप Current Affairs Funda का मोबाइल एप्लीकेशन है, इसको इंस्टॉल कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और और भी सेक्शंस आते रहेंगे, तो आप लोगों की तैयारी अच्छी होगी। तो आप एक बार जो Current Affairs है उसको भी रेगुलर पढ़ा करिए और इन वीडियो से अपनी प्रिपरेशन और भी बेहतर करिए। Thank you so much guys, have a good day to all of you once again, we will meet in the next video.